दोस्तों, इस सच्चाई से आपको दूर करने के लिए ये वाला झूठ परोसा जा रहा है। चुनाव में जब हार साफ-साफ दिखाई दे रही हो, तब झूठ के सिवा कोई चारा बीजेपी के पास बचा हुआ नजर नहीं आ रहा। दोस्तों, इस मैनिफेस्टो को देखिए, ये कांग्रेस का मैनिफेस्टो है ऐसा दावा किया जा रहा है, जबकि ये एक फेक मैनिफेस्टो है। इस मैनिफेस्टो में क्या कहा गया दोस्तों, मैं आपको एक एक कर बता देती हूं। Congress manifesto और मुस्लिम लीग मैनिफेस्टो, बीजेपी कर्नाटका में जो, अ, ट्विटर हैंडल है वहां से इसे शेयर किया गया। Hijab enforcement in educational institutions, wealth distribution to Muslims, special reservations to Muslim, freedom to practice personal laws, Muslim to be directly appointed as जजेस, mandate to public and private entities to hire Muslims. आपके दिमाग में ये जहर घोला जा रहा है कि अगर कांग्रेस की सरकार आ जाती है, अगर इंडिया जीत जाता है तो सब कुछ मुसलमानों के कब्जे में चला जाएगा। इससे बड़ा झूठ कुछ और नहीं है।
देश की संपत्ति पर पहला अधिकार मुसलमानों का है। इसका मतलब ये संपत्ति इकट्ठी करके किसको बांटेंगे? जिनके ज्यादा बच्चे हैं उनको बांटेंगे, घुसपैठियों को बांटेंगे। क्या आपकी मेहनत की कमाई का पैसा घुसपैठियों को दिया जाएगा?
मैं दावे के साथ कह सकती हूं कि ये देश का पहला प्रधानमंत्री होगा जो आपके सामने इस तरह से झूठ बोलता है, जिसके दिल में, जिसके दिल में इतनी भी भावना नहीं है कि मैं जनता के सामने बोल रहा हूं, मेरे मुंह से सच निकलना चाहिए।
दोस्तों, अब मोदी जी ने मंच पर खड़े होकर के कितने झूठ आपके सामने परोसे हैं, उसका खुलासा खुद मोदी के चरण वंदना करने वाले पत्रकार सुधीर चौधरी ने भी कर दिया।
ऐसा बहुत कम होता है जब किसी पार्टी अध्यक्ष के सामने दूसरी विरोधी पार्टी का मैनिफेस्टो रखा जाए, लेकिन आज मैं नड्डा जी के सामने, अ, कांग्रेस का मैनिफेस्टो लेकर आया हूं। पूरा देखा, इसमें मुसलमान शब्द का कहीं प्रयोग नहीं है।
बीजेपी आईटी सेल कांग्रेस के नाम पर एक मैनिफेस्टो वायरल करवा रही है। इसका Fact Check करने पर पता चला कि ये पूरी तरह से फेक है, ठीक मोदी जी के भाषण की तरह, या मोदी जी अपने भाषण में जो दावा करते हैं उसकी तरह। इसमें यह कहा जा रहा है कि कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में कहा है कि वो मुसलमान समुदाय को सरकारी और निजी नौकरियों में आरक्षण प्रदान करते हुए तीन तलाक या मुस्लिम व्यक्तिगत कानूनों को वापस लाएगी। इसमें कहा गया कि कांग्रेस पार्टी ने लव जिहाद, बुरखा, बहुसंख्यकवाद को समाप्त करने, गाजा और हमास का समर्थन करने और बुलडोजर कार्रवाई पर प्रतिबंध लगाने के लिए समर्पित खुद को कर दिया है। दावे में कहा गया कि कांग्रेस का लक्ष्य देशद्रोह की अनुमति देते हुए समलैंगिक विवाह, लिंग तरलता और ट्रांस आंदोलन को वैध बनाना होगा। यानी ट्रांसजेंडर को या समलैंगिक जो भी है उसे देश में उसको लीगल कर दिया जाएगा। अंत में ये फोकस को मुस्लिम समुदाय पर वापस लाता है। ये दावा करते हुए पार्टी न्यायपालिका में मुस्लिम न्यायाधीशों को बढ़ाएगी, मॉब लिंचिंग को रोकेगी, गोमांस को वैध बनाएगी और मुसलमानों के लिए ब्याज यानी कि जो इंटरेस्ट है उसे एक अलग दर पर रखेगी। वायरल पोस्ट के पहले बिंदु में दावा किया गया कि अगर कांग्रेस सत्ता में आती है तो रद्द किए गए तीन तलाक कानून को वापस लाएगी और व्यक्तिगत कानूनों यानी कि जो मुस्लिम पर्सनल लॉज है उसे और मजबूत बनाएगी। हालांकि घोषणा पत्र में तीन तलाक कानून का कोई विशेष उल्लेख नहीं किया गया, लेकिन हां, इसमें कहा गया है कि Congress will ensure that like every citizen minorities have the freedom of choice of dress, food, language and personal laws. We will encourage reform of personal laws. Such reform must be undertaken with the participation and consent of the communities concerned. जिसमें मुसलमानों के बारे में नहीं कहा गया, जिसमें मुसलमान हो सकते हैं, सिख हो सकते हैं, बौद्ध हो सकते हैं, जैन हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है। मतलब कांग्रेस ने यह दावा किया कि हम व्यक्तिगत कानूनों में सुधार को प्रोत्साहित करेंगे, सुधार करेंगे भी, ऐसा सुधार संबंधित समुदाय, समुदाय जो भी कम्युनिटीज होंगे उनसे हम बात भी करेंगे, उनकी भागीदारी भी इसमें होगी, उनकी सहमति के बाद सब कुछ किया जाएगा। ये इस बात की पुष्टि करता है। हालांकि पार्टी ने प्रभावित समुदायों से परामर्श करते हुए व्यक्तिगत कानूनों में सुधार करने की बात करी, लेकिन ये दावा करना भ्रामक है कि ये तीन तलाक कानून वापस लाएंगे। निजी और सरकारी नौकरियों में मुसलमानों के लिए आरक्षण घोषणा पत्र में कहीं पर भी नजर आपको नहीं आएगा। हाँ, ये जरूर कहा गया कि अनुसूचित जाति यानी एससी, अनुसूचित जनजाति एसटी और अन्य के लिए आरक्षण पर 50% की सीमा बढ़ाने के लिए एक संवैधानिक संशोधन पारित करेगी। पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी जो है उसके लिए भी कुछ ना कुछ आरक्षण का एस्पेक्ट्स रखा जाएगा। इसने जाति या समुदाय की परवाह किए बिना समाज के आर्थिक रूप में कमजोर वर्गों के लिए 10% आरक्षण की गारंटी दी है, जिनमें कहीं पर भी मुसलमानों का जिक्र नहीं है। सिर्फ कहा गया है जो आर्थिक रूप से पिछड़ा है वो कोई भी हो सकता है, वो आप हम कोई भी हो सकते हैं। नौकरियों में आरक्षण के लिए मुस्लिम समुदाय को अकेला नहीं छोड़ा जाएगा। हालांकि इस, इसने जो है निर्दिष्ट किया है कि एससी, एसटी और ओबीसी के लिए निजी आ, जो भी संस्थान होंगे यानी जो प्राइवेट सेक्टर होगा वहां आरक्षण दिया जाएगा, इसके लिए कानून बनाया जाएगा। लव जिहाद, बुरखा, गोमांस को वैध बनाने का समर्थन, ये सब बोगस है। ये कहीं पर भी कांग्रेस की ओरिजिनल मैनिफेस्टो में है ही नहीं। कांग्रेस ने यह दावा किया कि भोजन, पहनावे, प्यार, शादी और भारत के किसी भी हिस्से में यात्रा और निवास की व्यक्तिगत पसंद में हस्तक्षेप सरकार नहीं करेगी। इसका कहीं पर भी जिक्र नहीं है जो भारतीय जनता पार्टी IT cell द्वारा दावा किया जा रहा है। इस पर खुद sudheer chaudhary को ही अपने इंटरव्यू में jpnadda से पूछना पड़ गया।
ऐसा बहुत कम होता है जब किसी पार्टी अध्यक्ष के सामने दूसरी विरोधी पार्टी का मैनिफेस्टो रखा जाए, लेकिन आज मैं नड्डा जी के सामने कांग्रेस का मैनिफेस्टो लेकर आया हूं। पूरा देखा, इसमें मुसलमान शब्द का कहीं प्रयोग नहीं है।
इसीलिए प्रियंका गांधी ने कहा है कि आज तक इतना झूठा प्रधानमंत्री देश ने नहीं देखा है। कांग्रेस का फेक मैनिफेस्टो बीजेपी आईटी सेल को बेचना पड़ रहा है। ये दिखाता है कि मोदी जी के पास चुनाव जीतने के लिए कोई और उपाय नहीं है। ना तो ईडी काम आई, ना तो सीबीआई काम आई, ना तो रेड और ना ही जेल। क्योंकि जनता भी जानती है कि हिंदुओं को भड़काने वाले, हिंदुओं की मसीहा बनने वाले खुद ही भारत को गोमांस एक्सपोर्ट में नंबर वन बना रखा है। ऐसे में इस फेक मैनिफेस्टो को दोस्तों, इस पर बिल्कुल भरोसा मत करें। जो भारतीय जनता पार्टी या जो खुद मोदी जी कहने की कोशिश कर रहे हैं कि कर रहे हैं कि अगर कांग्रेस आ जाए, अगर विपक्ष आ जाए, अगर इंडिया गठबंधन आ जाए तो देश में मुसलमानों को आगे बढ़ाया जाएगा और हिंदुओं को पीछे भगाया जाएगा। सोचिएगा कि दस साल, पिछले दस साल भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, मोदी जी की सरकार है, क्या उससे पहले वाकई हर चीज में मुसलमानों की हकदार मुसलमान सबसे आगे थे क्या? क्या हिंदुओं के लिए क्या सबसे ऊपर देश के लिए नहीं सोचा गया था? इस बार वोट डालने से पहले आप जरूर सोचिएगा, इलेक्टोरल बॉन्ड का मामला अपने दिमाग में, अपने जहन में रखिएगा, भ्रष्टाचारियों का वो लिस्ट याद में रखिएगा कि जितने भी भ्रष्टाचारियों पर नरेंद्र मोदी की सरकार कहीं ना कहीं डंडा चलाने की कोशिश कर रही थी, बाद में वो जब भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो जाते हैं तो हाथ जोड़कर भारतीय जनता पार्टी उन भ्रष्टाचारियों का स्वागत करती है। और साथ ही साथ महंगाई, बेरोजगारी, अनएम्प्लॉयमेंट, इसको दिमाग में, जहन में रखते हुए वोट कीजिएगा। इस फेक मैनिफेस्टो पर भरोसा मत कीजिएगा, क्योंकि खुद भारतीय जनता पार्टी का चरण वंदना करने वाले पत्रकार मोदी जी, मोदी भक्त पत्रकार भी अगर कह रहे हैं कि यहाँ पर कहीं पर भी मुसलमानों का तो जिक्र नहीं है, कहीं पर भी ऐसा कहीं नहीं कहा गया कि सब कुछ मुसलमानों को दिया जाएगा, कहीं पर नहीं कहा गया कि आपके मंगलसूत्र जो है वो मुसलमान छीन करके लेके जाएगा। ऐसे में इन तरह के बेचैनी, इस तरह से जो बयानबाजी नरेंद्र मोदी या उनके मंत्रीगण या नेता करते हुए नजर आ रहे हैं, वो दिखाता है कि भारतीय जनता पार्टी हार के डर से बौखलाई हुई है, नरेंद्र मोदी बौखलाए हुए हैं। ऐसे में इस पर भरोसा बिल्कुल मत कीजिएगा, अपना दिमाग चलाइएगा, फिर इस उंगली का इस्तेमाल कीजिएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ऐसी तमाम खबरों को पड़ताल के साथ पाने के लिए, सच्ची खबरें निष्पक्ष तरीके से पाने के लिए देशनीति को अवश्य सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।